दोस्तों Study91 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आइए हम लोग देख लेते हैं कि Hindi में जो सवाल आपसे पूछे गए थे उसका जवाब आपने कैसे दिया है, ठीक है। आइए शुरू करते हैं अपनी कहानी को और आगे बढ़ते चलते हैं, ठीक है। ध्यान से पढ़िएगा, समझिएगा और जवाब देने का प्रयास कीजिएगा। पहला सवाल है कि तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती है, ठीक है। दोस्तों मैंने बताया था कि यहाँ पर तीन बेर का तात्पर्य अलग अलग है। एक तो तीन बार कह रहा है और एक तीन बेर नाम का एक फल होता है, ये उसको कह रहा है, ठीक है। तो जब याद रखिए एक ही तरह के शब्द के अर्थ अलग अलग होते हैं तब उन्हें क्या कहा जाता है दोस्तों, यमक अलंकार कहा जाता है। क्या कहा जाता है? यमक अलंकार कहा जाता है। और इसमें मैंने कई सारे एग्जाम्पल भी दिया, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था काली घटा का घमंड घटा, ठीक है, काली घटा का घटा का घमंड घमंड घटा, याद रखेगा यहां पर घटा का तात्पर्य अलग अलग है, ठीक है। एक घटा बादल को है, दूसरा घटा घटने को कहा जा रहा है, ठीक है। इसी तरह से कनक कनक तय सौ गुनी माँ दत्ता अधिकाय, जो खाए पौराए जग जो पाए बौराए, ठीक है। एक कनक का तात्पर्य धतूरा और दूसरे कनक का तात्पर्य सोना है कि अगर कोई धतूरा खा ले तो भी बौरा जाता है और अगर कोई सोना पा जाए तो भी बौरा जाता है। तो ये चीजें बताई गई, ठीक है। तो इसी तरह से आप इसे भी याद रखेंगे, तीन बेर खाती थी वह तीन बेर खाती है, ठीक है। बाकी यहां लिखा हुआ जो श्लेष अलंकार दोस्तों, इसका अर्थ होता है चिपका हुआ अर्थ जहां होता है, ठीक है। जैसे रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, ठीक है। यहां पर पानी के कई सारे अर्थ में प्रयोग किया गया है, तो इस तरह आ जाएगा, ठीक है। तो यहां पर फिलहाल आपका ऑप्शन नंबर एक जो है ये आपका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अलंकार है, ठीक है। दोस्तों ये मैं कई बार आपको पढ़ा चुका, बार बार कंफ्यूज होते हैं, बार बार बच्चे गलत करते हैं, इसलिए मैं इस सवाल को बार बार आपको पढ़ा रहा हूं, ठीक है। याद रखिएगा अलंकार दो प्रकार के होते हैं, एक शब्दालंकार होता है और एक अर्थालंकार होता है, ठीक है। शब्दालंकार और अर्थालंकार ये दो प्रकार के अलंकार होते हैं, ठीक है। अगर मैं शब्दालंकार की बात करूं तो याद रखिएगा ये आपका जो यमक अलंकार है, आपका जो अनुप्रास अलंकार है, यमक हो गया, अनुप्रास हो गया, ठीक है, अनुप्रास हो गया, ठीक है। ये जो अलंकार आप पढ़ते हैं दोस्तों, ये जो जनरल वाले अलंकार, ये सभी शब्द अलंकार के अंतर्गत है। यहाँ पे जो लिखा हुआ दोस्तों आपके सामने उपमा अलंकार दिख रहा होगा, उपमा अलंकार हो गया, ठीक है। आपके सामने उत्प्रेक्षा अलंकार दिख रहा होगा, उत्प्रेक्षा अलंकार। आपके सामने दोस्तों रूपक अलंकार दिख रहा होगा, ठीक है। ये सभी क्या होते हैं दोस्तों, ये सभी अर्था अलंकार के अंतर्गत रखे जाते हैं, ठीक है। बाकी दोस्तों यमक अलंकार और ये सब जो चीजें आप पढ़ रहे हैं दोस्तों, ये किसके अंतर्गत आते हैं, ये आपका आ जाता है यहाँ पर। इसके पीछे जो अभी आप मैं आपको दे रहा था यमक के बाद जो मैं श्लेष बता रहा था, वो श्लेष अलंकार हो जाए या फिर वक्रोक्ति अलंकार हो जाए, ठीक है। ये सभी अलंकार जो होते हैं दोस्तों याद रखेगा, ये सभी शब्दालंकार के अंतर्गत रखे जाते हैं। तो यहां आपसे पूछा कौन सा शब्दालंकार है, तो शब्दालंकार में याद रखेगा ये यमक अलंकार, ठीक है। यमक अलंकार क्या कहलाता है, शब्दालंकार कहता है। बाकी के जो ऊपर दिए गए हैं दोस्तों ये आपके अर्थालंकार के उदाहरण हैं। कह रहा वीर या आल्हा ये किस जाति का छंद है, ठीक है। आप दोस्तों वीर रस में भी पढ़ते हैं, जब आप वीर रस में पढ़ते हैं दोस्तों ठीक है, जब आप वीर रस के बारे में पढ़ते हैं तब आप करते हैं इसका अस्थाई भाव क्या है दोस्तों, इसका अस्थाई भाव है उत्साह। क्या है इसका अस्थाई भाव? उत्साह, ठीक है। तो आप देखते हैं कि उसमें आपको उत्साह भरी चीजों का वर्णन किया जाता है, ठीक है। और खास करके वीर रस से संबंधित जो महाकाव्य लिखे गए हैं, जैसे आपने सुना होगा पृथ्वीराज रासो, ठीक है, पृथ्वीराज रासो, ठीक है, ये सब में पृथ्वीराज रासो, ठीक है, यहाँ पर वीर रस से संबंधित महाकाव्य लिखे गए हैं। जैसे जैसे चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ता ऊपर सुल्तान है मत चूको चौहान, ठीक है। तो चंद्रबरदाई जो कि चंद्र पृथ्वीराज रासो के के रचयिताकार माने जाते हैं, जो लेखक माने जाते हैं, ठीक है, वो दरबारी इतिहासकार थे पृथ्वीराज चौहान तृतीय के, ठीक है। और उन्होंने बताया कि जब मोहम्मद गौरी हमला करके गद्दी पर बैठा था तो आपको पता होगा कि इनके पास शब्दवेदी बाण चढ़ाने की क्षमता थी, मतलब आवाज को सुन करके ये उस पर अपना निशाना साध लेते थे, ठीक है, इतने बेहतरीन निशानेबाज, ठीक है। फिलहाल यहाँ मामला छंद का है, ठीक है। तो आपसे खाली इतना पूछ रहा दोस्तों कि अब वीर या आल्हा छंद यह किस जाति का छंद है, तो बताइएगा यह मात्रिक छंद का उदाहरण माना जाता है। किसका? वीर या आल्हा छंद या मात्रिक छंद का उदाहरण माना जाता है, एक बात। और इसमें मात्राओं की कुल संख्या कितनी होती है, हो सकता है आपसे परीक्षा में भी पूछ दे कि मात्राओं की कुल संख्या कितनी होती है, तो बताइएगा दोस्तों मात्राओं की संख्या होती है इकतीस, ठीक है, इकतीस होती है। और याद रखेगा जो यति होती है, मतलब एक लाइन के बाद जो दूसरी लाइन बनती है वह सोलह और पंद्रह मात्राओं पर क्या होती है, यति यहां देखने को मिलती है। किससे? सोलह और पंद्रह मात्राओं पर, पंद्रह मात्राओं पर यहाँ यति देखने को मिलती है, ठीक है। तो इसको भी आप याद रखिएगा, ये आपके लिए एक अच्छा सवाल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ क्या हो जाएगा दोस्तों, मात्रिक छंद, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, अगला सवाल करते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से सममात्रिक छंद का उदाहरण कौन सा है? सममात्रिक छंद का उदाहरण कौन दोस्तों? अगर मैं यहाँ सममात्रिक छंद की बात करूं, ठीक है, तो याद रखिएगा सममात्रिक छंद का उदाहरण होता है चौपाई, ठीक है। बाकी जो दोहा है और जो सोरठा है दोस्तों, याद रखिएगा यह अर्ध सममात्रिक छंद का उदाहरण है। किसका? अर्ध सम मात्रिक छंद का उदाहरण माना जाता है, ठीक है। तो इसको याद रखेगा। और मैंने बताया भी था दोस्तों, जो दोहा होता है, जो दोहा होता है, मैंने आपको बताया था पूरी कहानी कि दोहे में क्या होता है दोस्तों, तेरह और ग्यारह, तेरह ग्यारह पर यति होती है, ये मैंने आपको सिखाया था। और जो सोरठा होता है दोस्तों, जो आपका सोरठा होता है, इस सोरठा पर भी मैंने आपको बताया था, यह एकदम दोहे का ठीक उल्टा माना जाता है। इसमें ग्यारह तेरह ग्यारह तेरह पर क्या होती है, यति होती है, ठीक है। जबकि चौपाई में क्या होता है दोस्तों, सोलह सोलह मात्राएं होती हैं, सोलह सोलह मात्राएं होती हैं, और ये इसकी पहचान है, ठीक है। तो याद रखिएगा सममात्रिक छंद का उदाहरण कौन हो जाएगा, चौपाई हो जाएगा, न कि ये सभी, ठीक है। कई सारे बच्चों ने ये सभी किया था। ये सवाल बहुत ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, पढ़ते चलिएगा। कैसे आपसे गलती होगी मुझे नहीं पता, लेकिन एक नहीं अच्छे से बीस बार पढ़िए। आपकी परीक्षा में जो कुछ आएगा वो यहीं से पूछा जाएगा। बहुत ध्यान से देखने, सोचने, समझने की जरूरत है दोस्तों, कोई जल्दीबाजी नहीं है, ठीक है। मैं आपके परीक्षा आने तक में मैं हर एक चैप्टर के हर एक टॉपिक को टच कर लूंगा, ये मेरी जिम्मेदारी है। आप अपनी जिम्मेदारी बखूबी निभाएं, बस खाली इतना करें, ठीक है।
आगे बढ़िए दोस्तों, अगला सवाल करते हैं, ठीक है। इसको पढ़िए, फाड़ी नख, नखन सौ आंतड़ीन। अच्छा, यानी किसी सौ को अपने नाखूनों से फाड़ करके उसकी आंतड़ी मतलब अतड़ी को, रुधिर यानी रक्त को, मवाद यानी उसके अंदर जो पानी जैसा पदार्थ होता है, जल जैसा मवाद निकारी, लेपत अपने मुखानी पे, अपने मुख पर लेप लेता है, लगा लेता है, हरसी प्रेतगण नारी, जैसे भूतों के प्रकार, ठीक है। तो याद रखेगा इसमें कौन सा स्थायी भाव है। आपको ये सब देखने से घृणा नहीं महसूस हो रहा है, ये सब देखने से घृणा नहीं महसूस हो रहा है। तो याद रखेगा घृणा के लिए क्या जाना जाता है दोस्तों, जुगुप्सा कहा जाता है। दोस्तों यहाँ जुगुप्सा हो जाएगा। जुगुप्सा का स्थायी भाव क्या होता है दोस्तों, घृणा होता है, इसको याद रखेगा। यहाँ पर आपका जुगुप्सा ऑप्शन नंबर दो जो है दोस्तों ये आपका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, इसको ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला करते हैं। कह बीभत्स रस का अस्थायी भाव क्या होता है, ठीक है। बीभत्स रस का स्थायी भाव क्या होता है, जहां बीभत्स होता है उसी का स्थायी भाव जुगुप्सा होता है, जिसको हम घृणा कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, घृणा कहते हैं। तो याद रखिएगा यहां पर आपका ऑप्शन नंबर तीन जो है ये आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला पढ़ते हैं। करा छछुंदर के सिर चमेली का तेल, छछुंदर के सिर चमेली का तेल, इसका अर्थ क्या है, ठीक है। छछुंदर के सिर चमेली का तेल, इसका अर्थ क्या है, लिख रहा दान के लिए सुपात्र न होना, गंजे व्यक्ति के सिर पर सुगंधित तेल लगाना अनायास के ऑप्शंस हैं, बिल्कुल अनपढ़ व्यक्ति को धन मिलना नहीं, अयोग्य व्यक्ति को कोई अच्छा पद मिल जाना, इसी को कहा जाता है छछुंदर के सिर चमेली का तेल। मतलब जिसको उस पद का कोई महत्व तक नहीं पता है उस व्यक्ति को वह पद मिल जाता है, वह अयोग्य व्यक्ति को, तो उसे कहा जाता है ससुंदर के छिर, ससुंदर के सिर चमेली का तेल, ठीक है, इसको याद रखेगा, ठीक है। और ये आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। करा चांदी का जूता मारना, चांदी का जूता मारना क्या दोस्तों, बहुत ध्यान से करिए, चांदी का जूता मारना, करा आराम की नींद सोना नहीं, चांदी का जूता मारने का तात्पर्य होता है रिश्वत देना। जी हाँ दोस्तों, बहुत संपन्न होना नहीं, जूते में चांदी लगाओ नहीं, याद रखेगा रिश्वत देने को क्या कहा जाता है, चांदी का जूता मारना। किसी के सर पे चांदी का जूता मारना मतलब उसके मुंह में पैसा इतना ठूंस देना कि फिर वो उसकी बोलती ना निकले, इसी को कहा जाता है रिश्वत देना या फिर चांदी का जूता मारना, ठीक है। आप निसंकोच चले जाओ, इस वाक्य की त्रुटि सुधारने के लिए निम्न में से कौन सा वाक्य सही है उसको छांटिए, ठीक है। आप निसंकोच चले जाओ, तुम निसंकोच चले जाइए, तुम के साथ दोस्तों चले जाइए का कोई कॉम्बिनेशन नहीं है, ये गलत कॉम्बिनेशन दिख रहा है। आप निसंकोच चला जाओ, ठीक है, आपके साथ चला जाओ का कोई कॉम्बिनेशन नहीं मजा आ रहा है, ठीक है, ये भी आपका गलत हो जाएगा। आप निसंकोच चले जाइए, ये एक इज्जतदार है, ये सही कर सकते हैं। आप निसंकोच चले जाएगा, जाएगा कोई शब्द नहीं होता है, ठीक है। इस प्रकार आपने देखा कि यहां पर ऑप्शन नंबर तीन ये ऑटोमेटिक क्या हो गया दोस्तों, आपका सही उत्तर हो गया, ठीक है।
आराम आराम से देखते चलिए, सब सही होगा, ठीक है, घबराइए मत। आगे देखिए, यहाँ लगभग, यहाँ लगभग कोई दो दर्जन के करीब संतरे हैं। यहाँ लगभग कोई दो दर्जन, इस वाक्य की अशुद्धि दूर करने के लिए एक वाक्य पहचानिए, करा यहाँ करीब कोई दो दर्जन संतरे हैं, कोई यार कहने का मतलब नहीं, ठीक है, कोई, यहाँ लगभग दो दर्जन संतरे हैं, ये कुछ हद तक सही है। यहाँ लगभग दो दर्जन के करीब संतरे हैं, करीब लगा गलत कर दिया, फिर करीब लगा गलत कर दिया, ठीक, गलत कर दिया, तो यहाँ रखिएगा यहाँ लगभग दो दर्जन संतरे हैं, ये आपका सही हो जाएगा। बाकी आप तो खुद भी कर लिए होगे, ठीक है, बहुत आसान है, यहाँ कठिन जैसा कुछ था ही नहीं कि आप जो है बहुत कठिन है इसको देखिए, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, करा है कोष्ठांकित विराम चिन्ह का नाम क्या है। कोष्ठांकित दोस्तों जो कोष्ठ में अंकित है उसका तो नाम ही नहीं दिखा, ठीक है। अच्छा आ, चलिए आप मुझे सब, अब देखिए यहाँ कोई इमेज इमेज तो बना नहीं कि मैं इसे बता पाऊँ, ठीक है, पता नहीं क्या पूछा, लेकिन मैं यहाँ आपको बता देता हूँ, ठीक है। देखिए अगर यहाँ मैं योजक विराम चिन्ह की बात करूं तो योजक चिन्ह का इस्तेमाल ऐसे होता है, जैसे आप लिखते हैं लाभ हानि, दुख सुख, ठीक है, राजा रानी, तो उसके बीच में योजक चिन्ह लगाते हैं ना, दिन रात, ये योजक चिन्ह होता है। अर्ध विराम दोस्तों याद रखेगा, अर्ध विराम कामा को कहा जाता है, ठीक है। अर्ध विराम क्या होता है दोस्तों, अर्ध सॉरी देखिए अब देखिए यहां पर विराम चिन्ह की बात करें दोस्तों तो विराम चिन्ह याद रखिएगा तीन तरह के होते हैं, ठीक है। एक होता है दोस्तों आपका पूर्ण विराम कहा जाता है, पूर्ण विराम, ठीक है। एक होता है दोस्तों आपका अर्ध विराम कहा जाता है, पूर्ण विराम के बाद ये आपका अर्ध विराम हो जाएगा, ठीक है। अल्प विराम, अल्प विराम को दोस्तों पहले अल्प विराम लिखिए, ठीक है। अल्प विराम को याद रखिएगा, ये हो जाता है अल्प विराम, ठीक है, अल्प विराम, अल्प विराम हो जाता है। इसके बाद आ जाता है दोस्तों, ऐसे कर देंगे तो ये हो जाता है आपका अर्ध विराम। क्या हो जाता है दोस्तों, लाइन से लिखिए, चार प्रकार के हैं, ठीक है। ये हो जाता है आपका अर्ध विराम, ये आपका अर्ध विराम हो जाता है, ठीक है, अर्ध विराम। और एक होता है दोस्तों उपविराम, उपविराम याद रखिएगा ऐसे पॉइंट बना होता है ऐसे, ठीक है, इसको बोलते हैं उपविराम, ये एक साथ लिखा जाता है, ठीक है, ऐसे होता है, ठीक है, उपविराम। तो अब देखिए दोस्तों यहाँ पूछा आपसे अर्धविराम, तो हमने यहाँ अर्धविराम कर लिया। अब देख लीजिएगा सैम्बल क्या है, यहाँ आपका अल्पविराम हो गया, ठीक है, ये हो गया। निर्देशक चिन्ह का इस्तेमाल ऐसे करते हैं, जब किसी चीज को परिभाषित करना होता है तो एक निर्देशक चिन्ह ऐसे किया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है, तो ऐसे कर सकते हैं, ठीक है, या निर्देशक चिन्ह, या हाँ इसको ऐसे देखिएगा, ये चीजें आप याद रखिए, ठीक है। चलिए आगे देखिए दोस्तों, करण मिश्र वाक्य को सरल वाक्य में बदलिए, सिर्फ आपको सरल वाक्य में बदलना है, इसको आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। पढ़िए ध्यान से, सरल वाक्य में क्या बदलेंगे। यद्यपि वह मंत्री बन गया फिर भी उसका व्यवहार नम्रतापूर्ण है। यद्यपि वह मंत्री बन गया फिर भी उसका व्यवहार नम्रतापूर्ण है। अच्छा, वह मंत्री बन गया फिर भी, ये पेपर वाली लाइन ना मुझे बहुत खराब लगती है, वह मंत्री बन गया फिर भी उसका व्यवहार नम्रतापूर्ण है, ये आपका सरल वाक्य बना कहाँ? मंत्री बन जाने पर भी उसका व्यवहार नम्रतापूर्ण है, ये कुछ हद तक ठीक है। जबकि ये नहीं लगाना आपको, यद्यपि नहीं लगाना। दोस्तों तीन गलत हुआ, जैसे ही तीन गलत हुआ एक सही बना। अरे यार आसान इस बात का ना कि देखिए इसमें सरल वाक्य खाली आपको बताना, ठीक है। आगे मैं आपके लिए तैयारी करके रखा हूं मिश्रित वाक्य और संयुक्त वाक्य की जबरदस्त तैयारी, और इतनी तैयारी कि आप अपसेट हो जाएंगे, ठीक है, इतनी तैयारी करके आया हूं, ठीक है। तो फिलहाल यहां पर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो ये आपका सही हो जाएगा। कर ऋण मुक्त, ऋण मुक्त दोस्तों ये गलत लिखा हुआ है, इसको आप सही कर लीजिएगा। ऋण मुक्त ये आपका गलत लिखा हुआ है, ठीक है। कैसे लिखा जाएगा ऋण मुक्त दोस्तों, तो ऋण मुक्त लिखा जाता है ऐसे, ठीक है, ऋण मुक्त ये ऐसे लिखा जाता है, पहले आप इसको सही करिए। करा ऋण मुक्त शब्द में कौन सा समास है? ऋण मुक्त मतलब होता है ऋण से मुक्ति, ठीक है, ऋण से, ऋण मुक्त क्या होता है दोस्तों, ऋण से मुक्ति। अब देखिए ऋण से मुक्ति मतलब ये एक तरह से अलगाव है, ठीक है। यहां पर अपादान तत्पुरुष होगा, ठीक है। जैसे गंगा हिमालय से निकलती है तो निकल चुकी है, दोबारा वहां नहीं जाएगी, ऋण से मुक्त हो गए, दोबारा नहीं आना, ठीक है। रोग से ग्रस्त, ठीक है, तो अलग अलग हो जाएगा दोस्तों। यहां याद रखेगा अपादान तत्पुरुष होगा, ऑप्शन नंबर फोर करिएगा दोस्तों, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला करते हैं, ठीक है। आगे लिखा है हथकड़ी का समासिक विग्रह क्या होगा, ठीक है। हथकड़ी को क्या कहा जाता है दोस्तों, हथकड़ी को ऐसे अगर संधि विच्छेद देखेंगे तो आएगा हाथ धन कड़ी, ठीक है। वैसे अगर आप इसका उत्तर निकालेंगे दोस्तों तो बनेगा हाथ की कड़ी। क्या बनेगा दोस्तों, हाथ की कड़ी को क्या कहा जाता है, हथकड़ी कहा जाता है। किसकी दोस्तों, हाथ की कड़ी को हथकड़ी कहा जाता है। इस प्रकार हाथों की कड़ी नहीं दोस्तों, हाथों के लिख के गलत कर दिया, हाथ की कंधी लिखकर गलत कर दिया, हाथ की कनी लिखकर गलत कर दिया, तो सही क्या है आपका ऑप्शन नंबर तीन, ये आपका सही उत्तर दिया जा रहा है। बाकी के उत्तर क्या है दोस्तों, क्यों गलत है मैंने वो भी यहां पर हाईलाइट कर दिया, वो आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। एक तो ये हो गया, ठीक है। समास भी आपसे पूछ सकता था, अगर समास पूछता तो क्या कहते, तत्पुरुष समास। कौन सा समास दोस्तों, तत्पुरुष समास है दोस्तों। ये एकदम सिंपल सी बात है, इसको आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और तत्पुरुष के अंदर जैसे भी पीछे पूछा आ, उसका अपादान तत्पुरुष, ठीक है, वैसे अगर पूछता तब क्या बताते, याद रखेगा संबंध तत्पुरुष है। क्यों, क्योंकि इसका संबंध हाथों हथकड़ी का संबंध किससे है, हाथों से है, ठीक है। और जब कभी संबंध होता है तब यही आपका उत्तर निकल करके आता है। समझ में आया ना? चलो आ जाओ और आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल करते हैं। करा नैतत में संधि विच्छेद होगा। नैतत में दोस्तों संधि विच्छेद क्या होगा ये आपको बताना, ठीक है। नैतत आओ करते हैं दोस्तों। नैतत में होता है न धन एतत, क्या होता है दोस्तों, एतत हो जाता है, एतत ये होता है नैतत। नैतत का संधि विच्छेद क्या होता है दोस्तों, नैतत का न धन एतत होता है। और संधि कौन सी है दोस्तों, आ, कौन सी आ जाएगी, क्योंकि देखिए मात्रा वहां डबल जा रहा है, ठीक है। और जब कभी ऊपर डबल मात्रा जाता है, मैंने आपको पढ़ाया है, यह वृद्धि संधि का उदाहरण है। किसका उदाहरण है दोस्तों, यह वृद्धि संधि का उदाहरण है। तो ऑप्शन यहां पर क्या हो जाएगा दोस्तों, न धन एतत, ये वृद्धि संधि हो जाएगी। और यहां क्या हो जाएगा, यहां पर ऑप्शन नंबर एक जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, अगला करिए। करा घुड़दौड़ में किन दो पदों का योग है, ठीक है। घुड़दौड़ मैंने आपको पढ़ाया दोस्तों, जैसे अभी हथकड़ी देख रहे थे ना, वैसे अब कुछ बच्चे करते हैं घुड़धन दौड़। दोस्तों घुड़धन दौड़ दोस्तों ये गलत है। क्या होगा, घुड़ कोई शब्द नहीं होता, शब्द होता है घोड़ा। क्या होता है, घोड़ा। तो यहां पर होगा घोड़ा धन दौड़ और इसे कहा जाता है घुड़दौड़, और ये हो जाता है दोस्तों आपका सही उत्तर, ठीक है। तो इसको आप ध्यान दीजिएगा, ये आपका सही उत्तर बनेगा। घोड़ा धन दौड़, घोड़ नहीं होगा दोस्तों, ना घोड़ होगा। उत्तर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर एक होगा, घोड़ा धन दौड़, ये आपका सही उत्तर होगा, ठीक है। आगे बढ़िए, करा छलिया पठनीय, ध्यान से पढ़िए, छलिया पठनीय और कहानी में कौन सा प्रत्यय है? प्रत्यय कहां लगता है दोस्त मेरे? प्रत्यय लगता है हमेशा शब्द के अंत में। कहां लगता है दोस्तों? शब्द के अंत में। अब छलिया में देखिए क्या निकलेगा, छल धन ईया बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों? छलिया हो जाएगा, ठीक है। पट धन ई बराबर क्या हो जाएगा? पठनीय हो जाएगा। और कहानी में क्या हो जाएगा दोस्तों? कहानी में कह धन आनी बराबर क्या हो जाएगा? कहानी हो जाएगा। तो ई या ई और आनी प्रत्यय है, ठीक है। क्या हो जाएगा दोस्तों? ई या ई और आनी प्रत्यय है। बाकी दोस्तों आवट की कोई यहां चर्चा ही नहीं, वाला की कोई चर्चा ही नहीं, अनायास के ऑप्शन दिया गया है, अनायास पर दिमाग क्यों खर्च करना, ठीक है। तो याद रखेगा यहां ऑप्शन नंबर फोर जो है ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। कह रहा निम्नलिखित प्रश्नों प्रश्नों में चार विकल्पों में से दिए गए वाक्य का सही काल वाला, सही काल वाला विकल्प पहचानिए। दीपा पौधों को पानी दे रही थी, क्या कह रहा है दोस्तों? दे रही थी। मैंने आपको पढ़ाया है, क्या दे चुकी है? पानी दे चुकी, अभी भी बता रहा है कि दे रही थी। मोहन सो रहा था, राम गाना गा रहा था, सोहन खाना खा रहा था, बच्चे पढ़ रहे थे। तो दोस्तों क्या पढ़ के खत्म कर चुके हैं? सोहन सो चुका है, गाना खत्म हो चुका? नहीं। तो याद रखिए जब कोई समाप्त न हो तब उसे हमेशा क्या कहते हैं? उसे कहा जाता है अपूर्ण। अपूर्ण अभी समाप्त नहीं हुआ। और यहां पे थी लगने की वजह से दोस्तों इसको रखा जाता है भूतकाल में, या क्या कहलाएगा दोस्तों? ये हो जाएगा अपूर्ण भूतकाल का उदाहरण, ठीक है। क्यों? क्योंकि कभी अभी तक क्या हुआ दोस्तों? कार्य समाप्त, कार्य समाप्त नहीं हुआ है दोस्तों, समाप्त नहीं हुआ है, नहीं हुआ है। तो याद रखिएगा इसी वजह से इसको क्या कहा जाता है? अपूर्ण। अपूर्ण, यहां इस सेंटेंस से अपूर्णता का बोध हो रहा है, इसलिए ऐसा कहा जा रहा है, ठीक है। तो आप समझिएगा, ठीक है। कह रहा मोहन पिताजी को पत्र लिख रहा है, ठीक है। मोहन पिताजी को पत्र लिख रहा है, वाक्य में क्रिया का भेद कैसा प्रयुक्त हुआ है बताइए? प्रेरणार्थक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया तब होती है जब आपको कोई प्रेरणा मिलती है, ठीक है। नाम धातु क्रिया होगा नहीं, ठीक है, अकर्मक होगा नहीं, बेकार काम है नहीं, ये एक सकर्मक क्रिया है, ठीक है। याद रखेगा मोहन पिताजी को पत्र लिख रहा है, या कैसी क्रिया दोस्तों? ये आपकी सकर्मक क्रिया के उदाहरण है, ठीक है, याद रखेगा। जैसे अगर मैं कहूं प्रेरणार्थक क्रिया कब होता, जैसे मैं कहूं कि राजेश, राजेश नहीं, ऐसे करिए, गब्बर, गब्बर शोले में चलते हैं, ठीक है। गब्बर, गब्बर हेमा मालिनी को नचवाता है, हेमा मालिनी को, हेमा मालिनी को नचवाता है, ठीक है, को नचवाता है, नचवाता है। ये नचवाना क्या है दोस्तों, याद रखिए यही नचवाना क्या है, याद रखेगा क्या लिखा है दोस्तों, याद रखेगा ये जब इस तरह का इस्तेमाल किया जाता है तब उसे क्या करते हैं, प्रेरणार्थक क्रिया में रखते हैं, ठीक है। इसी तरह नाम धातु की क्रिया कब आती है, मैंने आपको बताया था, जैसे जैसे बात से बतियाना, बात से क्या बना दिया दोस्तों, बात से एक शब्द बना दिया बतियाना, ठीक है, बतियाना, ठीक है, या लाठी से लठियाना, ठीक है, ये इस तरह के होते हैं। सकर्मक क्रिया आप जानते हो। अकर्मक क्रिया भी बहुत आसान होता है। अकर्मक कैसे होता है, जैसे जहां कर्म ना हो उसे अकर्मक कहा जाता है। जैसे जैसे मैं कह दूं मोहन पढ़ता है, मोहन पढ़ता है, दोस्तों यहां कर्ता भी है और क्रिया भी है, लेकिन यहां पर कोई कर्म नहीं है, तो यह अकर्मक क्रिया होती है। क्यों? क्योंकि यहां पर कर्म का अभाव है, ठीक है। अगर मैं कह देता मोहन कॉमिक्स पढ़ता है, तब कर्म आ जाता आपका, तब वो सकर्मक क्रिया हो जाता, ठीक है। तो इसको याद रखेगा, ऑप्शन नंबर फोर आपका सही बनेगा, ठीक है। लिख रहा है विशेष से शब्द है, विशेष से शब्द पहचानने के लिए आपको जानना पड़ेगा विशेष से होता क्या है, ठीक है। याद रखेगा विशेष की परिभाषा क्या होती है दोस्तों, विशेषण जिसकी विशेषता बताता है, विशेषण विशेषण जिसकी जिसकी विशेषता बताता है, जिसकी विशेषता विशेषता बताता है बताता है उसे उसे विशेषण कहते हैं, उसे उसे विशेषण विशेषण कहते हैं, ठीक है। तो एकदम सिंपल सा है दोस्तों, याद रखेगा, याद रखेगा विशेषण जिसकी विशेषता बताता है उसे विशेषण कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए यहां पर हो गया ललिता, सुंदर, लंबा और लघु। तो देखिए सुंदर क्या दोस्तों, सुंदर एक तरह की विशेषता है। सुंदर क्या है, जैसे मैं कह दूं कि सीता बहुत सुंदर है, ठीक है, तो क्या दोस्तों ये विशेषता है, ठीक है। याद रखें मैं कह अमिताभ बच्चन बहुत लंबे हैं, ठीक है, या पर्वत बहुत लंबा है, तो लंबा क्या दोस्तों, लंबा भी एक तरह का क्या होता है, विशेषता है, ठीक है। वह बच्चा बहुत छोटा है, लघु है, उसकी हाइट कम है, यह विशेषता है। ललिता दोस्तों क्या होता है, यह विशेषता नहीं है। ललिता क्या होता है दोस्तों, यह आपका विशेष है, क्या है, विशेष है, ठीक है, कि ललिता की विशेषता बताई जा सकती है दोस्तों इस प्रकार से, ठीक है। ये अगर यही मैं कह देता सूरज की लालिमा, तो लालिमा जो हो जाता दोस्तों, लाल से बना लालिमा, वो आपका विशेष कहलाता हो भी, ठीक है। चलिए आगे देखिए दोस्तों, जो सर्वनाम वक्ता, जो सर्वनाम वक्ता, श्रोता अथवा किसी अन्य व्यक्ति के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है, क्या सर्वनाम वक्ता, श्रोता या किसी अन्य के लिए प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं, अरे उसी को तो कहा जाता है पुरुषवाचक सर्वनाम। आपको पता है दोस्तों सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं, सर्वनाम छह प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं सर्वनाम के, कितने भेद होते हैं दोस्तों, छह भेद होते हैं। छह भेद में से देखिए चार भेद यहां पर दिया है, एक पांचवां भेद इस निश्चय से अनिश्चय से निश्चय कर लीजिए, ये आपका पांचवां भेद हो गया निश्चयवाचक सर्वनाम। और एक आखिरी में कर लीजिए प्रश्नवाचक सर्वनाम, ठीक है, प्रश्नवाचक सर्वनाम, ठीक है, ये आपके छह भेद हो जाते हैं। तो इसको याद रखिएगा, पुरुषवाचक सर्वनाम यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। निजवाचक बहुत सारे बच्चे करते हैं, निजवाचक नहीं होगा भाई, पुरुषवाचक यहाँ पे होगा, ऑप्शन नंबर दो करिएगा, ठीक है। करा है उससे अच्छा तो आप हैं, उससे अच्छा तो आप हैं, इसमें कौन सा कारक है, ठीक है, उससे अच्छे तो आप हैं। कर अधिकरण कारक, अपादान कारक, करण कारक या फिर क्या हो जाए दोस्तों संबोधन कारक। देखिए ये अपने आप में बहुत गजब का सवाल है, ठीक है। इस सवाल को अगर पूछ दिया जाए परीक्षा में ना, हर बच्चा गलत करेगा, क्योंकि लोग क्या कहते हैं ना, जैसे जैसे एक सेंटेंस देता हूं, सुनो, ये आपको समझ में नहीं, अभी मैं इसका उत्तर दूंगा आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन जब तक मेरी कहानी नहीं सुनेंगे आप इसका अर्थ ही नहीं समझ पाएंगे कि एक्चुअली में प्रश्न क्या कहना चाह रहा है और आपको उत्तर क्या देना चाहिए। 99% बच्चे इसका गलत जवाब दिए थे। मैंने रिव्यू किया जब तो मुझे पता चला कि 99% बच्चे इसका गलत जवाब दिए थे, ठीक है। मैं एक एग्जांपल देता हूं, एक कमरा है, ठीक है, और ये सामने गेट लगा है, ठीक है। अब मान लीजिए किसी ने कहा मैं अंदर आऊं, किसी ने क्या कहा मैं अंदर आऊं, या खाली उसने कहा अंदर आऊं, गेट खोलकर क्या बोला मैं अंदर आऊं, ठीक है। तो देखिए एक बात बताइए, क्या यहां पर कोई प्रश्नवाचक शब्द का इस्तेमाल किया गया है? आप कहोगे नहीं, ठीक है, लेकिन उसके बावजूद भी याद रखेगा यहां प्रश्नवाचक चिन्ह लगेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि यह शब्द मतलब ये जो वाक्य है छोटा सा, इससे प्रश्नवाचकता का बोध होता है। क्या होता है? बोध। कैसे? इसका अर्थ है कि क्या मैं अंदर आऊं, मुझसे इजाजत मांग रहा है, क्या मैं अंदर आऊं, ये इजाजत मांग रहा है। तो इसके लिए क्या यहां पर क्या लिखना जरूरी है? क्या मैं अंदर आऊं, क्या यह लिखना जरूरी दोस्तों, क्या आवश्यक है लिखना, ठीक है, कि यह पूरा सेंटेंस ऐसा लिखा रहे क्या मैं अंदर आऊं, क्योंकि अगर ये लिखा रहता तब तो आप जान जाते प्रश्नवाचक है, अगर ये नहीं लिखा है तब आप कहोगे सर प्रश्नवाचक नहीं है, लेकिन होता है प्रश्नवाचक, ठीक है। ठीक उसी प्रकार से उससे अच्छा तो आप हैं, इसमें जो आपसे कारक पूछा है याद रखेगा, ये तात्पर्य इसलिए कि मान लीजिए कोई एक वस्तु है, कोई एक वस्तु है और उससे कंपेरिजन किया जा रहा है किसी दूसरी वस्तु का, कुछ ऐसा महसूस करिए कि एक वस्तु से कंपैरिजन किया जा रहा है किसी दूसरी वस्तु को, ठीक है, और उसको अलग होना पाया जाए। जब कभी इस तरह का अलगाव देखिए पाया जाए, ठीक है, कि दोनों वस्तुएं क्या हैं, ये अलग अलग हैं, जब कभी अलगाव पाया जाए तो आप जानते हैं अलगाव के लिए क्या होता है, अपादान कारक होता है। अलगाव के लिए क्या होता है, अपादान कारक होता है। यहां पे छिपा हुआ है, यहां पे अपादान कारक हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं मैंने अच्छे से समझा दिया, आप समझ गए होंगे, ठीक है। बहुत स्टैंडर्ड लेवल का सवाल है, इसको आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, करा अपादान कारक उत्तम पुरुष बहुवचन रूप होगा, ठीक है। अपादान कारक भी होना चाहिए, उत्तम पुरुष भी होना चाहिए और बहुवचन रूप भी होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, तो आइए बात बताते हैं। देखिए अपादान कारक की खासियत होती है, अपादान कारक के लिए हमेशा क्या कहते हैं, से, जैसे गंगा हिमालय से निकलती है, ऋण से मुक्ति, तो से होना चाहिए। तो यार यहाँ को वाली बात तो करोगे नहीं, मतलब को का सवाल तो बनता ही नहीं, ठीक है। अब बचता है कि मुझसे या हमसे, तो दोस्तों आपसे उत्तम पुरुष पूछा बहुवचन पूछा, तो उत्तम पुरुष बहुवचन में कौन आ जाएगा, याद रखेगा हमसे आ जाएगा, ये ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। थोड़ा सा डिफिकल्ट सवाल दिखने से लग रहा है, मुझे भी लगा बड़ा डिफिकल्ट है, लेकिन आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए। अपादान कारक का पहचान क्या से होना चाहिए, तो ये को क्यों लिख रहा है, को तो पहले ही गलत हो गया ना, अब से वाला बचा, अब यहाँ पे देख लीजिए बहुवचन पूछा तो बहुवचन में क्या करेंगे, यहाँ हमसे करिए, बहुवचन आ गया आपका, एक, एक नंबर का आपका उत्तर हो गया, मतलब ऑप्शन नंबर दो आपका यहाँ पर क्या हो गया, आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और अगर, अगर मुझको करते तो तब वो आपका उत्तम पुरुष तो होता नहीं, वो आपका मध्यम पुरुष चला जाता। ये आपका क्या करना, आपको उत्तम पुरुष की पहचान करनी, तो उत्तम पुरुष में आपको हमसे कर लीजिए, आपका सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा पुल्लिंग शब्द है, ठीक है, पुल्लिंग कौन शब्द कौन सा, गिलहरी, ठीक है, गिलहरी भाग रही है कि गिलहरी भाग रहा है, आप कहेंगे गिलहरी भाग रही है, क्या करेंगे, भाग रही है, और भाग रही है तो क्या दोस्तों याद रखेगा फीमेल है, ये फीमेल है। कोयल बोल रही है, बोल रही है कि बोल रहा है, तो आप कहेंगे सर कोयल बोल रही है, और जब बोल रही है तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ये आपका विशेष ये हो जाएगा, ठीक है। मक्खी उड़ रही है कि मक्खी उड़ रहा है, ठीक है, तो आप कहेंगे मक्खी उड़ रही है, और जब उड़ रही है तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ये फीमेल हो जाएगा। अब बचा क्या दोस्तों, खटमल, ठीक है, खटमल, ठीक है, खटमल लकड़ी को चाल रहा है, ठीक है, चाल रहा है, तो चाल रहा है, चाल रही है नहीं, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ये आपका अकेला क्या बन जाएगा दोस्तों, ये अकेला आपका मेल हो जाएगा, मेल हो जाएगा। और आपसे पूछा है पुल्लिंग क्या है, तो उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन। सवाल का अर्थ निकालना सीखे, ठीक है, सब सिखाया गया है, अब इससे ज्यादा सिखाया नहीं जा सकता आपको, ठीक है। आ जाइए अगला सवाल पढ़ते हैं। कर अत्यंत में कौन सा उपसर्ग है, आइए करके देख लेते हैं। अगर कहीं पे लिखा हुआ अत्यंत और आपको इसका उपसर्ग पता करना है तो पहले आप संधि विच्छेद कर लो। संधि विच्छेद करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, संधि विच्छेद करेंगे तो आ जाएगा अति, अति धन अंत बराबर अत्यंत हो जाएगा, और अति क्या आ जाएगा दोस्तों, यही आपका उपसर्ग आ जाएगा। तो यहाँ याद रखेगा ऑप्शन नंबर फोर ये आपका सही हो जाएगा। और अगर मैं यहाँ संधि पूछ लूं तो याद रखेगा यहाँ पर कौन सी संधि आ जाएगी, यहाँ पर आ जाएगा यण संधि। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या दिया गया दोस्तों, यण संधि इसलिए आ जाएगा क्योंकि जब कभी य या व के साथ कोई अर्धवर्ण का इस्तेमाल होता है तब वहां हम क्या मानते हैं, यण संधि मानते हैं, तो इसलिए यण संधि हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़िए। कह रहा दारुण शब्द का अर्थ क्या है। दारुण शब्द का अर्थ क्या होता है दोस्तों, कह रहा कमजोर, भारी, हल्का, भयंकर। दोस्तों दारुण का अर्थ क्या होता है आप नहीं जानते तो जान जाइए। दारुण का अर्थ क्या होता है दोस्तों, भयंकर। क्या होता है दोस्तों, दारुण का अर्थ भयंकर होता है। और भयंकर को कभी भयानक मत बोलिएगा, ठीक है, भयंकर अलग हो जाएगा, ठीक है। दारुण का अर्थ क्या निकलेगा, भयंकर। और अगर कमजोर को देखेंगे तो कमजोर कहा जाता है किसे दोस्तों, जो कोई शक्तिहीन होता है, बलहीन होता है, उसे कहते हैं कमजोर, ठीक है। शक्तिहीन या बलहीन व्यक्ति को क्या कहते हैं, कमजोर कहा जाता है। अब भारी माने क्या होता है, भारी माने जिसे भार ज्यादा हो, ठीक है, वो चीज है। तो दारुण का तात्पर्य क्या हो जाएगा दोस्तों, भयंकर हो जाएगा। इसको आप देखिएगा ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, उदाहरण और उद्धरण का अर्थ बताना आपको, ठीक है, उदाहरण उद्धरण, ठीक है। तो उदाहरण का तात्पर्य वाक्य और कथन तो होता नहीं है। उदाहरण का तात्पर्य आप मिसाल कर सकते हैं, ठीक है। आप कहते हैं, आप किसी का उदाहरण देते तो कहते हैं भाई अब मैं मतलब विवेकानंद जी का उदाहरण देता हूं, मैं विवेकानंद जी की मिसाल देता हूं, ठीक है। तो उदाहरण को मिसाल कहा जा सकता है, ये सत्य है, ठीक है।
मिसाल में कभी बड़ी ही नहीं रहेगा दोस्तों, ये आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। अब क्या बचा, करम मिसाल। उद्धरण माने क्या होता है, उद्धरण माने उद्धार करने वाला नहीं, उद्धरण माने उद्धार करने वाला नहीं होता है, वाक्य का वैसा ही एक कथन होता है, ठीक है। उद्धरण जैसे आप कहते हैं उद्धरण चिन्ह का, उद्धरण चिन्ह का इस्तेमाल करते हैं डबल इन्वर्टेड कामा में, जब कोई किसी की कही गई बात होती है तो उसको उद्धरण चिन्ह के अंतर्गत रखा जाता है, किसी कही गई बात को। तो वाक्य का एक वैसा ही कथन होता है। यहां पर आपका दोस्तों ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। बहुत सारे बच्चों ने ऑप्शन नंबर तीन किया था। यार सीखिए, समझिए, गलतियां बड़ी कोई गलती करेंगे तो बर्दाश्त होता है, छोटी छोटी गलतियां जब आप लोग करते हैं बर्दाश्त नहीं होता है, बर्दाश्त नहीं होता है, सही बता रहा हूं, ठीक है। तो अच्छे से देखिए और इसको पढ़ते चलिए, ठीक है। आगे बढ़िए दोस्तों, अगला सवाल करते हैं। निम्नलिखित चारों विकल्पों में प्रथम शब्द के बाद तीन शब्द हैं, ध्यान से पढ़िए। निम्नलिखित चारों विकल्पों में प्रथम शब्द के बाद तीन शब्द हैं, ठीक है। इनमें से प्रथम शब्द के अनेकार्थी शब्द का सही विकल्प कौन सा है? लिख रहा है काम। काम का तात्पर्य दोस्तों प्रयोजन होता है, गेहूं होता है, इच्छा होता है। देखिए काम का तात्पर्य प्रयोजन होता है, इच्छा होता है, लेकिन गेहूं नहीं होता है। नाक का तात्पर्य पर्वत होता है, सांप होता है, लेकिन पेड़ नहीं होता है। द्विज का तात्पर्य चंद्रमा होता है, दांत होता है, लेकिन स्थिर नहीं होता है। वर्ण का तात्पर्य रंग, प्रिय और अक्षर होता है। ये होता है दोस्तों, यहां पे आप कर लीजिएगा ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है। सब बता दिया मैंने क्या होता है और क्या नहीं होता, ठीक है, इसको ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये आपका अच्छा सवाल हो जाएगा। काम माने आप कहते हैं ना काम, क्रोध, लोभ, मोह, तो काम दोस्तों वही वाला काम कर रहा है, ठीक है, इसको ध्यान दीजिएगा, तो अच्छे से याद रखिए। कह रहा जिसे बुलाया न गया हो उसे क्या कहा जाता है, ठीक है। जिसे बुलाया न गया हो दोस्तों, जिसके आने की तिथि न हो, अब उसे क्या कहा जाता है, अतिथि, या जिसे बुलाया ना गया हो। अच्छा अब देखिए इसमें दो चीजें, बुलाया ना गया हो और जिसके आने की तिथि ना हो, दोनों अलग बातें हैं, ठीक है। देखिए यहां अतिथि कहा जाता है जिसके आने की तिथि न हो, उसे क्या कहा जाता है दोस्तों, उसे अतिथि कहा जाता है, ठीक है। जो अभी अभी आया, जो अभी अभी आया हो, आया हो उसे क्या कहते हैं दोस्तों, अभ्यागत, ठीक है। जिसे, जिसे बुलाया गया, जिसे न बुलाया गया हो, जिसे, जिसे न बुलाया, बुलाया गया हो, गया हो उसे क्या कहा जाता है, अनाहूत। और जिसे बुलाया गया हो इसके विपरीत याद रखेगा, अगर इसके विपरीत देखेंगे जिसे बुलाया गया हो तो उसे कहा जाता है आहूत। क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है आहूत, ठीक है। तो इसको याद रखेगा। रिश्तेदार तो जानते हैं, तो यहां पर क्या हो जाएगा दोस्तों, जिसे न बुलाया गया उसे क्या कहा जाएगा, अनाहूत कहा जाएगा। ऑप्शन नंबर तीन यहां पर क्या हो जाएगा, आपका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, अगला सवाल करते हैं। कह रहा जिसके पास कुछ न हो, जिसके पास कुछ न हो उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है अकिंचन। जिसके पास कुछ नहीं होता है उसको क्या कहते हैं, अकिंचन कहा जाता है, ठीक है। ये उसके लिए क्या हो जाएगा, एक उपयुक्त शब्द हो जाएगा, ठीक है। दीनहीन किसे कहा जाता है दोस्तों? दीनहीन तब कहा जाता है जिसके पास धन का अभाव हो, ठीक है। तो यहां कुछ ना होने की बात कर रहा है, ठीक है। और जिसके पास धन का अभाव हो, जिसके पास धन नहीं, उसे निर्धन भी कहा जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, ठीक है। आगे देखिए, कौन सा शब्द इंद्र का पर्यायवाची नहीं है? इंद्र का पर्यायवाची दोस्तों कौन सा नहीं है, ठीक है। तो देखिए ध्यान से यहां पर इंद्र, इंद्र को दोस्तों याद रखिएगा, इंद्र को पुरंदर भी कहा जाता है, इंद्र को शक भी कहा जाता है, ठीक है। इंद्र को मधवा भी कहा जाता है, माधव मत बोलिएगा, मधवा बोलिएगा, ठीक है। अगर आप माधव कर देंगे, अगर आप माधव कर देंगे तो माधव कहा जाता है कृष्ण को, ठीक है। यहाँ मधवा है, मधवा है, ठीक है, मधवा, ठीक है, याद रखिएगा। लेकिन याद रखिएगा यहाँ गणाधिप नहीं कहा जाता, ठीक है। याद रखिएगा इंद्र को गणाधिप नहीं कहा जाता, ठीक है। गणाधिप किसे कहते हैं दोस्तों? गणाधिप कहा जाता है गणेश जी को। गणाधिप किसे कहते हैं? गणेश जी को। इंद्र को और क्या क्या कहते हैं दोस्तों? तो इंद्र क्योंकि देवताओं के देवता माने जाते हैं तो इनको सुरपति कहा जाता है। सुर माने देवता, सुर माने देवता, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों कभी कभी आपने देखा होगा टीवी में देवराज इंद्र, देवताओं के राजा कहे जाते हैं, इसलिए इनको देवराज इंद्र भी कहा जाता है। इनकी पत्नी का नाम सची था, तो इनको दोस्तों सचीपति भी कहा जाता है। क्या कहते हैं? सचीपति, ऐसे नहीं लिखाएगा, सचीपति भी इनको कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सचीपति, ठीक है, सचीपति भी कहा जाता है। रतिपति मत कहिएगा, अगर आप रतिपति कहते हैं, रतिपति, ठीक है, तो रतिपति कहा जाता है कामदेव को। किसे कहा जाता है दोस्तों? कामदेव को, क्योंकि कामदेव की पत्नी का नाम क्या था? रति था। तो रति के पति कौन थे? कामदेव जी हैं, इसको याद रखेगा, ठीक है। इसके अलावा इनको देवेश कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? देवेश भी इन्हीं को कहा जाता है, ठीक है। तो ये सभी चीजें आप याद रखेगा, ठीक है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। गणाधिप नहीं होगा दोस्तों, गणाधिप गणेश जी को कहा जाता है। विघ्न विनाशक, गणाधिप, गणेश, विनायक, ठीक है, लंबोदर, एकदंत, दयावंत, चार भुजाधारी, याद रखिए। चलिए आगे देखते हैं, कौन सा शब्द भ्रमर का पर्यायवाची नहीं है? भ्रमर का पर्यायवाची नहीं है। देखिए भ्रमर का तात्पर्य क्या होता है दोस्तों? भ्रमर का तात्पर्य होता है भौरा। क्या होता है दोस्तों? भ्रमर का अर्थ क्या होता है? भौरा होता है, ठीक है, भौरा कहा जाता है। भ्रमर को अली भी कहा जाता है, भ्रमर को याद रखेगा चंचरीक भी कहा जाता है, चंचरीक भी कहा जाता है। भ्रमर को सीलीमुख भी कहा जाता है, सीलीमुख भी कहा जाता है। भ्रमर को मिलिंद भी कहा जाता है, मिलिंद भी कहा जाता है। लेकिन यहां लिखा हुआ जो सलभ है दोस्तों, ये सलभ जो है ये भौरे को नहीं कहा जाता, ठीक है, याद रखेगा ये भौरे को नहीं कहा जाता, ये आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा क्योंकि ये मधु लेता है फलों से, पुष्पों से, तो इसको मधुकर भी कहा जाता है। क्या कहते हैं? मधुकर भी कहा जाता है, ठीक है, मधुदीप भी कहा जाता है। तो ये सभी इसके नाम दोस्तों नाम है, ठीक है। सलभ किसे कहा जाता है दोस्तों? सलभ कहा जाता है फतिंगा को। किसे कहा जाता है दोस्तों? फतिंगा जानते हैं ना? नहीं जानते तो क्या बताएं, गांव में रहते होंगे तो फतिंगा जानते होंगे, ठीक है। फतिंगा को सलभ कहा जाता है, ये आपका ऑप्शन हो जाएगा ए वाला, ठीक है। नीचे दिए गए युग्म में कौन सा त्रुटिपूर्ण है वो बताना है, गलत कौन सा है, ठीक है। करा, अच्छा पूछा क्या, अच्छा विलोम पूछा, ठीक है। आकृष्ट का विलोम विकृष्ट होता है, सही है, ठीक है, सही है, ठीक है।
त्रुटिपूर्ण है ना। जड़ का चेतन होता, अनंत का शांत होता है दोस्तों, अनंत का शांत होता, अनुग्रह का आग्रह नहीं दोस्तों, अनुग्रह का अच्छा। अब देखिए यहां पर देखिए गलत दे दिया, ठीक है। अब देखिए आप समझिए गलत दे दिया तो सही क्या होगा, क्योंकि जब तक आपको सही नहीं होगा तब तक आप समझ नहीं पाएंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा अनुग्रह जो होता है शब्द, अनुग्रह का, अनुग्रह का विलोम क्या हो जाएगा दोस्तों, विग्रह हो जाता है। अनुग्रह का विलोम क्या होता है, विग्रह हो जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। तो यहां पर आग्रह जो लिख दिया दोस्तों, ये आपका इसकी वजह से क्या हो गया, ये आपका त्रुटिपूर्ण हो गया, आपका गलत हो गया। बाकी की चीजें जो दी जा रही है दोस्तों उनका सही है। अनंत का शांत भी करिएगा, अनंत का शांत करिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए, कह रहा है उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्द का क्या है आपका तत्सम रूप, तद्भव रूप है, ठीक है। क्योंकि अट्टालिका ऑलरेडी क्या है, तत्सम शब्द है। अट्टालिका क्या दोस्तों, अट्टालिका ये आपका तत्सम है, और आपको तद्भव में जाना है तो याद रखेगा अटारी, अट्टालिका को क्या कहा जाता है, अटारी कहा जाता है, तो अटारी हो जाएगा आपका सही उत्तर। बाकी का ऑप्शन क्या दिए गए दोस्तों यहाँ पर गलत हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं। पैंतीसवां सवाल ध्यान से पढ़िए। निम्नलिखित चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो दिए गए शब्द का तद्भव रूप है, ठीक है। दिए गए शब्द का कौन सा शब्द दे रहा है, ठीक है, कौन सा शब्द दे रहा है, ठीक है, जो दिए गए शब्द का तद्भव रूप है, ठीक है। तो दोस्तों यहां शब्द तो दिया नहीं, ठीक है, हम एक बार देख लेते हैं यहां पर क्या होगा, ठीक है। शब्द नहीं दिया इस वजह से थोड़ा स्टार लगा लीजिए, ठीक है। अभिलाषा, इच्छा, ठीक है, ईख, ईख, अब देखिए समझ में नहीं आ रहा, ठीक है। उल्लू, उल्लू, उल्लू को उल्लू कहा जाता, पूछना क्या चाह रहा मुझे तो ये नहीं समझ में आ रहा, ठीक है। अब देखिए आइए मैं बता देता हूं, मान लीजिए, चलिए मैं कुछ अपने तरीके से बता देता हूं। अब यहां जो होगा आप देख लीजिएगा, ठीक है। एक तत्सम दिया है, एक आपका तद्भव दिया है, ठीक है, तत्सम दिया और तद्भव दिया, तो जरा ध्यान से देखिएगा होगा क्या, ठीक है। अगर मैं कह दूं अभिलाषा, तो अभिलाषा दोस्तों याद रखेगा ये आपका तत्सम शब्द है, ठीक है। अभिलाषा का तद्भव क्या हो जाता है दोस्तों, चाह हो जाता है, चाहत जानते हैं ना, अभिलाषा का तद्भव क्या होता है, चाह हो जाता है। इसी तरह इप्सा एक शब्द होता है, कौन सा होता है, इप्सा। इप्सा आपका तत्सम शब्द होता है, और इप्सा से क्या बनता है दोस्तों, इप्सा से बनता है इच्छा, इप्सा से क्या बन जाता है, ये इच्छा बन जाता है, ठीक है। इसी तरह से याद रखिएगा उल्लू, उल्लू का होता है उलुक, क्या होता है दोस्तों, उल्लू का होता है उलुक, उल्लुक होता है। और उल्लू जो शब्द है दोस्तों याद रखिएगा, उल्लू जो शब्द है ये आपका तद्भव शब्द कहा जाता है, उल्लू को उलुक जो है तद्भव कहा जाता है, ठीक है। और एक शब्द होता है ईख, ठीक है, तो ईख का होता है दोस्तों इच्छु होता है, क्या होता है दोस्तों, इच्छु होता है। इच्छु का जब बदलेंगे तो ये हो जाता है ईख, क्या हो जाता है, ईख हो जाता है, इच्छु होता है, इच्छु का क्या करेंगे दोस्तों, ईख हो जाएगा। तो अब पता नहीं यहाँ क्या पूछा था, इस वजह से मैं यहाँ उत्तर देने में थोड़ा असमर्थ हूं, ठीक है। गलत होगा तो मैं इसको सही करा देता हूं, ठीक है। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा देशज शब्द है ये बताइए, ठीक है। देशज मतलब जिसका जन्म अपने देश में हुआ, ठीक है। सुंदर, अंगूठा, फटाफट, साइकिल, ठीक है, आपको दिख गया है, क्योंकि साइकिल यहां पर अंग्रेजी वाला शब्द है, और अंगूठा दोस्तों क्या हो जाएगा, अंगूठा आपका ये तद्भव शब्द है। ये देशज की बात किया तो देशज याद रखेगा, फटाफट आपका क्या हो जाएगा, ये आपका देशज शब्द है, ठीक है। फटाफट आपका क्या हो जाएगा, ये देशज शब्द हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़िए दोस्तों, करा है कि निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, ठीक है।
अच्छा, हिरण्यकशिपु, चलिए आइए बताता हूं मैं आपको शुद्ध वर्तनी में क्या। देखिए अभी देखिए ध्यान से, कभी कैसे लिखा जाता है इसको, ठीक है, जरा ध्यान दीजिएगा। हिरण्यकशिपु कैसे लिखा जाता है दोस्तों, पहले आप लिखेंगे हिरण्य, क्या लिखेंगे, हिरण्य। यहां तक हर बच्चा सही लिखता है, इसके बाद दोस्तों बच्चा लिखता है गलत, ठीक है। हिरण्य के बाद लिखा जाता है क, क्या लिखते हैं दोस्तों, हिरण्य के बाद क्या लिखा जाता है दोस्तों, लिखा जाता है क, ठीक है, क, फिर लिखा जाता है सी, क सी पु, ये आपका सही होता है, ठीक है। लेकिन बच्चा इसको हमेशा गलत करता है, ठीक है, हमेशा बोलता है हिरण्यकश्यप, ठीक है, हिरण्यकश्यपु, ऐसे अलग अलग सोचता है। एकदम सिंपल होता है क सी पु, क्या होता है दोस्तों, हिरण्य कशिपु जो होता है दोस्तों, ये आपका सत्य हो जाएगा, क्योंकि बच्चा यहाँ बहुत गलती करता है, इसको आप ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर राइट आंसर दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, ये ऑप्शन नंबर दो दोस्तों हो जाएगा, इसको आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर दो ये आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। बाकी के ऑप्शन क्या है, गलत दिए गए, इसको आप जरा ध्यान से देखिए और याद रखने का प्रयास भी कीजिए, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। कर स्वर ध्वनियां, तालव्य ध्वनियां, अल्प प्राण ध्वनियां और घोष ध्वनियां। चलिए आइए स्वर की बात करते हैं। स्वर कहां लिखा भाई, अंग अह ए ऐ, यही तो स्वर करेंगे। वैसे दोस्तों अंग अह को ना तो स्वर में रखा जाता ना व्यंजन में रखा जाता है। अंग और अह को क्या कहा जाता है दोस्तों, इनको अयोगवाह कहा जाता है। क्या कहा जाता है, इनको अयोगवाह कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यह ना तो स्वर होते ना तो व्यंजन होते, फिर भी चलो ये इसके लिए मान ही लिया, ठीक है। तालव्य ध्वनियां उसे कहा जाता है जिनका उच्चारण तालु से होता है। च छ ज झ, ये क्या कहलाते हैं, तालु ध्वनियां कहलाते हैं। तो यहां आप कर लीजिएगा, आप पांच वाला हो जाएगा, ठीक है। अल्प प्राण ध्वनियों मैंने आपको बताया था जिसके बोलने से कम हवा बाहर आए, क अल्प प्राण ध्वनि, ठीक है, याद रखिएगा। अल्प प्राण में मैंने आपको सिखाया है कि पहला कॉलम मतलब किसी वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण क्या होता है, यह अल्प प्राण होता है, ठीक है। तो ख थ फ भ, ख थ फ भ दोस्तों ये दूसरा और चौथा वर्ण है, ये आपका महाप्राण का उदाहरण है। क्या है, ये महाप्राण का उदाहरण, ठीक है। आपको अल्प प्राण बताना है ना, तो यहाँ पे आप कर लीजिए अल्प प्राण ध्वनियों में हो जाएगा तीन, ठीक है। इसके बाद दोस्तों घोष ध्वनियां, तो घोष ध्वनियां दोस्तों याद रखें जो ऑप्शन दो और चार में आए इसको घोष ध्वनि भी कहा जाता है। तो ये चाहे महाप्राण कहिए चाहे घोष कहिए, दोनों हो जाएगा, दोनों का उदाहरण हो जाएगा दोस्तों। तो आप इसके लिए क्या कर लीजिए, ये आप कर लीजिए यहाँ पर। ये दोस्तों जो पहली वाली लाइन लिखा है ये क्या कह सकते हैं, इसको कह सकते थे आप कंठ वर्ड। क्या कह लेते दोस्तों, कंठ वर्ड कह सकते थे, ठीक है। लेकिन यहां पर ऑप्शन दिया नहीं है इसलिए इसका कोई मायने नहीं है। तो एक नंबर जहां नहीं दिया हो वो आपका उत्तर होगा। एक नंबर नहीं होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए, एक नंबर नहीं होना चाहिए, दो नहीं होना चाहिए, तो दो ही में से कोई एक उत्तर होगा। मिलान कर लीजिए, ए का फोर, ए का फोर देखिए यहां पर दिया है, तो यह वाला उत्तर आपका सही हो जाएगा। बाकी के उत्तर तो आपके गलत हो गए। आराम आराम से सेट करिए, क्या जल्दीबाजी है, ठीक है। आगे बढ़िए, कह रहा कौन सी बोली बिहारी की बोली नहीं है, कौन सी बोली बिहारी बोली नहीं है, सिर्फ आपको इतना बताना, ठीक है। तो बिहारी बोली यार जहां की होगी तो बिहार साइड की होगी। अब जयपुर की बोली बिहारी बोली थोड़ी होगी, अरे भोजपुरी हो गया, मगही हो गया, मैथिली हो गया, ये बिहारी में आएंगे। जयपुरी जो दोस्तों ये आपके बिहारी बोली के अंतर्गत नहीं आता, ठीक है। ये बिहारी बोली के अंतर्गत नहीं आता है, यह राजस्थानी है क्योंकि जयपुर राजस्थान की तरफ पड़ता है, राजस्थानी है, याद रखिएगा। और राजस्थानी की वजह से दोस्तों इनको आप पूर्वी बोली की श्रेणियों में डाल सकते हैं। कहां पर? पूर्वी जो बोलियां होती दोस्तों उन श्रेणी में आप रख सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, गलती मत कीजिएगा, ठीक है। तो बाकी आपका जो है आपने देख लिया सही क्या है गलत क्या है। करा सूरदास और नंददास की काव्य की काव्य रचनाओं की भाषा कैसी थी, कौन सी, ठीक है। अब देखिए सूरदास ने वर्णन किसका किया है, कृष्ण जी का वर्णन किया है, तो कृष्ण जी का वर्णन किया होगा तो जाहिर से ब्रज वाले क्षेत्र में होंगे तो ब्रज भाषा हो जाएगा, ठीक है। तुलसीदास जी होते तो अवधि लिखते हैं, तो ये आप समझिएगा बात को, यहां पर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा, इसको आप ध्यान दीजिएगा। इसी के साथ दोस्तों आज की क्लास समाप्त होती है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.